एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने शानदार यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे बहुत बहुत स्वागत है। पिछली वीडियो में हमने चैप्टर टू Polynomial के सेवन सम कंप्लीट किए थे, जिसमें जीरोज फाइंड करने थे। आज हम product of zeros alpha beta let करके जो इक्वेशन दे रखी है, जो भी पेपर में क्वेश्चन आता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो पिछले पेपरों में आए हुए क्वेश्चन है, 2023 के अंदर भी 2024 के अंदर भी सारे रिपीट क्वेश्चन है। और पेपर भी बाद में आपको सोलो करवाऊंगा। 19 जुलाई को आपका मैथ का पेपर है और आज होगी 11 जुलाई, तो मतलब वन मंथ के अंदर तो मैं आपको कंप्लीट रिवीजन करवा दूंगा। तो जुने, जुड़े रहिए चैनल के साथ और वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को बिना किसी देरी के। If one zeros of two x square minus three x plus k is reciprocal of the other, जो एक जीरोज दे रखा है वो सेकंड यानी दूसरे जीरोज का रेसिप्रोकल है। रेसिप्रोकल का मतलब है उल्टा, ठीक है। Then the value of k, तो हमने के की वैल्यू फाइंड करनी है। हमने क्या किया, वन जीरोज को अल्फा लेट कर लिया और अदर जीरोज है उसको वन बाई अल्फा, क्योंकि उसका रेसिप्रोकल है पहले का तो उल्टा हो जाएगा उसका। प्रोडक्ट ऑफ जीरोज का फॉर्मूला होता है सी बाय ए, ठीक है। सी कितना है के और ए कितना है टू, तो यहाँ पे प्रोडक्ट ऑफ जीरोज लिखते हैं alpha into one by alpha और is equal to ये x c by a, c कितना है के और बाय में ए कितना है टू, अल्फा से अल्फा कैंसिल, तो के की वैल्यू क्या आ गई टू, और यही हमने फाइंड आउट करना था जो हमने फाइंड आउट कर दिया। क्लियर हो गया सम। कोई भी डाउट हो कमेंट बॉक्स में आपने ज़रूर बताना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सम को स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट है if alpha and beta are the zeros of the Polynomial. अब देखो भी दो जीरोज होते हैं, आपको पता है क्वाड्रेटिक Polynomial के, और उनकी वैल्यू कुछ भी पूछी जा सकती है। अल्फा बीटा भी पूछ लेता है वो, पी क्यू भी पूछ लेता है, एस आर भी पूछ लेगा, मतलब कोई भी वैल्यू उसने जीरोज में पूछ सकता है। वो जीरोज नंबरों में भी आ सकते हैं, तो टू ही जीरोज आएंगे ना। अब इसने पहले से ही हमें टू जीरोज दे रखे हैं अल्फा बीटा, ठीक है, इस, इस Polynomial के जो क्वाड्रेटिक Polynomial है, और हमने फाइंड आउट करना है वन बाई अल्फा और वन बाई बीटा। अगर इस, इस वैल्यू को देखें तो हमें अल्फा और बीटा की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, लेकिन यहाँ पे से-, फोर को सेवन से मल्टीप्लाई करें ट्वेंटी एट आएगा। ट्वेंटी एट के ऐसे फैक्टर नहीं बनेंगे कि जिसको जोड़ने पर तीन आना चाहिए, घटाने पे तो आ सकता है लेकिन जोड़ने पर आना चाहिए, तो ये फॉर्मूला नहीं लगा सकते ना वो पीछे वाला। तो अब हमें सम ऑफ जीरोज और प्रोडक्ट ऑफ जीरोज का फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। तो sum of zeros, sum of जीरोज। अब हमें सम दे रखा है अल्फा और जीरोज दे रखे हैं अल्फा बीटा, तो यहाँ पे अल्फा प्लस बीटा फॉर्मूला होता है माइनस बी अपॉन में ए। बी की वैल्यू हमारे पास थ्री है और माइनस के थ्री आ जाएगी। ए की वैल्यू हमारे पास क्या है, फोर है। क्लियर हो गया होगा। आगे हमारे पास फॉर्मूला क्या है, product of zeros. Alpha into beta का मतलब है प्रोडक्ट ऑफ जीरोज, और इसका फॉर्मूला ऊपर लिखा था सी बाई ए। सी की वैल्यू क्या है सेवन और ए की वैल्यू क्या है फोर। बस वैल्यू को पुट कर दो, जो फाइंड आउट करना है। फाइंड आउट कर, क्या करना है, वन बाई अल्फा प्लस, अब देखो one by alpha plus one by beta find out करना है, लेकिन हमें अल्फा बीटा प्लस बीटा और अल्फा इंटू बीटा तो दे नहीं रखे, तो इसका मतलब इसकी क्रॉस मल्टीप्लाई करके ऐसे लिख लेंगे इसको, अल्फा प्लस बीटा, नीचे अल्फा की बीटा से करेंगे तो अल्फा बीटा। अब देखो ये वैल्यू दे रखी है हमें, कोई भी क्वेश्चन आ जाए आपने अल्फा प्लस बीटा और अल्फा इंटू बीटा की फॉर्म में उस क्वेश्चन को बनाना है, बस कैसे बनाओ चाहे बन गया तो समझो क्वेश्चन हो गया। अल्फा प्लस बीटा कितना दिया हुआ है, alpha plus beta minus three by four. अब alpha into beta seven by four नीचे लगेगा तो ये क्या हो जाएगा फोर बाय सेवन, फोर से फोर कैंसिल, तो आंसर क्या आ गया माइनस के थ्री बाय सेवन, आपका क्या आ गया आंसर आ गया। उम्मीद करते हैं सम समझ आ गया होगा, क्लियर। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास, if alpha beta are zeros of a polynomial x square minus four root three x plus three, then find the value of alpha plus beta minus alpha beta. तो अल्फा प्लस बीटा का मतलब है सम ऑफ जीरोज, तो पहले ये वैल्यू निकाल लो, c by a minus b by a होता है, तो ये four root three and alpha into beta c by a होता है थ्री बाई वन, थ्री आ जाएगा, क्योंकि सी की वैल्यू क्या है थ्री और ए की जो इसके साथ लगी होती है वन है, वैल्यू पुट कर दो तो alpha plus beta minus alpha beta four root three minus में अल्फा बीटा, आंसर आ चुका है। बस वैल्यू पुट कर दी alpha plus beta minus alpha beta, ठीक है, बिल्कुल ऐसे सिंपल से सम है। नेक्स्ट सम देख, नेक्स्ट सम में if alpha beta are zeros of a polynomial f x two x square minus seven x plus three alpha square plus beta square, इसका मतलब क्या है अल्फा प्लस बीटा और अल्फा इंटू बीटा निकालना पड़ेगा। अल्फा प्लस बीटा क्या होता है माइनस बी बाई ए, यानी ये माइनस क्या तो सेवन और बाई में क्या आ जाएगा two. Alpha into beta c by a, c three है और ए कितना है टू, तो थ्री बाई टू। बस क्या है अब ये निकालने के लिए alpha square beta square plus two alpha beta add कर दिया और टू अल्फा बीटा माइनस, क्यों क्योंकि हमें A square plus B square plus two A B, ये अल्फ़ा प्लस बीटा का होल स्क्वायर होता है। यहाँ से लेकर ये जो वैल्यू है वो अल्फ़ा प्लस बीटा का होल स्क्वायर होता है। इसलिए मैंने इस वैल्यू को बनाने के लिए, क्योंकि ये हमें दे रखा है अल्फ़ा प्लस बीटा, ये नहीं दे रखा, तो इस वैल्यू को इसमें कन्वर्ट करने के लिए मैंने टू अल्फ़ा बीटा ऐड कर दिया, टू अल्फ़ा बीटा माइनस कर दिया। ये यहाँ से लेके यहाँ तक ये बन गया टू अल्फ़ा बीटा, टू बाहर आ गया ब्रैकेट में, अल्फ़ा इंटू बीटा रह गया। क्लियर? अब वैल्यू पुट कर दो। अल्फ़ा प्लस बीटा की क्या है, सेवन बाई टू, इसका whole square seven by two का whole square minus two into में alpha into beta, alpha into beta three by two, three by two, two से टू कैंसिल, सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन, टू का स्क्वायर फोर, ये थ्री बच गया। क्रॉस मल्टीप्लाई फोर्टी नाइन, फोर को थ्री से की twelve, forty nine minus twelve, thirty nine by four. Clear हो गया होगा सम। कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना है आपने भी, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चल रहे हैं, ऐसा नहीं भी पेपर में आने वाले कसूते सवाल कसूते तरीके। टाइम वेस्ट नहीं करूँगा आपका, जिसका टाइम वेस्ट हो रहा है चैनल को छोड़कर जा सकता है। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं। If alpha and beta are zeros of the polynomial x square minus five x plus k such that alpha minus beta one के इक्वल दिया हुआ है और k की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। क्लियर हो गया? तो सबसे पहले हम वही प्रोसेस हमारा सेम चलेगा भी, बार बार वही क्वेश्चन वही फॉर्मूला रिपीट होगा। Alpha plus beta is equal to क्या है, माइनस बी बाई ए। अब माइनस का पहले से ही है तो ये क्या आ जाएगा, फाइव, वन दे दो। And alpha minus beta is equal to क्या है, वन गिवन है, इसे टू दे दो, ठीक है। अब ये प्लस का है और ये माइनस का है तो इनको ऐड कर देंगे, ऐड वन एंड टू, एक और दो को ऐड कर देंगे, ठीक है। तो अल्फ़ा प्लस बीटा के अंदर अल्फ़ा माइनस बीटा ऐड कर दिया और is equal to में क्या है, फाइव प्लस में इधर क्या है वन, दोनों को ऐड कर दिया। बीटा से beta cancel, two alpha is equal to six, alpha की वैल्यू क्या आ जाएगी थ्री, तो इसका मतलब अल्फ़ा कितना आ गया, थ्री आ गया, ठीक है। अभी हमारे पास अल्फ़ा की वैल्यू आई है, ठीक है। बीटा की वैल्यू और निकाल लो, तो फ्रॉम वन। अब जो जो अल्फ़ा की वैल्यू आई है थ्री, वो वन के अंदर पुट कर दो। अल्फ़ा प्लस बीटा हमारे पास फाइव है, तो अल्फ़ा क्या है थ्री, बीटा क्या है नहीं दे रखा, प्लस क्या है फाइव, तो बीटा यहाँ से क्या आ गया five minus three is equal to two. ठीक है, तो बीटा की वैल्यू कितनी आ गई, टू आ गई। लेकिन हमें अल्फ़ा बीटा तो निकाल लिया, चलो ये भी बात सही है, लेकिन हमने तो फाइंड आउट किसकी वैल्यू करनी है, के की वैल्यू करनी है। के सी की वैल्यू है तो अप्लाई कर दो, alpha into beta is equal to K, ये किसके इक्वल दे रखा है, के के इक्वल दे रखा है। Alpha into beta product of zero is equal to C by A, C की वैल्यू के और ए की वैल्यू वन। अल्फा क्या है थ्री और बीटा क्या है टू और इज इक्वल टू क्या है के, तो के की वैल्यू क्या आ गई थ्री टू जा सिक्स, यही हमारी के की वैल्यू आ चुकी है। ठीक है, मतलब क्या है, मैंने एक इक्वेशन दे रखी थी, इक्वेशन की फॉर्म में जब दे रखा हो तो आपने एडिशन या सब्ट्रैक्शन की फॉर्म में इसको करना है। उम्मीद करते हैं क्वेश्चन समझ आ गया होगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट सम की तरफ। क्वेश्चन है हमारे पास, if alpha beta are zero या root of the quadratic polynomial x square minus k minus six into x plus two k plus one, find the value of k if alpha plus beta is equal to alpha beta. देखो भी alpha plus beta alpha beta के इक्वल है, फाइंड आउट मैं इसी के नीचे कर देता हूँ। अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू चेक कर लो कितनी है, माइनस बी बाई ए, तो बी की वैल्यू क्या है k minus six by A, A की वैल्यू क्या है one is equal to alpha into beta क्या है C by A, two k plus one और बाई में क्या है वन, क्योंकि ए की वैल्यू ब्रैकेट में लिखना चाहो तो लिख लो। अल्फा की वैल्यू होती है माइनस बी बाई ए यानी k minus six by one, alpha into beta की वैल्यू होती है सी बाई ए यानी two k plus one by one. ठीक है, बस अब कुछ नहीं, सोल्व करो इसको, के वाली वैल्यू अलग कर लो, k minus two k is equal to one, ये माइनस का सिक्स इधर आके प्लस का, तो माइनस का के इज इक्वल टू सेवन, तो के की वैल्यू क्या आ गई माइनस के सेवन। बस इतना ही क्वेश्चन था अभी, बस इतना ही क्वेश्चन था, इतना ही क्वेश्चन था बस। उम्मीद करते हैं समझ आ गया होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं। नेक्स्ट है, if the sum of the zeros of a quadratic polynomial k y square plus two y minus three k is equal to twice their product, sum जो है वो किसके इक्वल है, ट्वाइस द प्रोडक्ट। के की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, सम ऑफ जीरोज निकाल लो, माइनस बी बाई ए, बी की वैल्यू क्या है, माइनस के टू या प्लस क्या तो माइनस में, क्योंकि माइनस का फॉर्मूले में है, अपॉन में ए, ए की वैल्यू क्या है, के। प्रोडक्ट ऑफ जीरोज होता है सी बाय ए, सी की वैल्यू क्या है, माइनस थ्री के, और ए की क्या है, के, थ्री के बाई के, के से के कैंसिल माइनस थ्री, ठीक है। अब गिवन में क्या कंडीशन दे रखी है हमें कि sum of zeros is equal to two time product of zeros, ठीक है, ये गिवन है। सम ऑफ जीरोज हमने ऊपर फाइंड किया था minus two by K is equal to two into में प्रोडक्ट ऑफ जीरोज कितना है, माइनस थ्री, थ्री टू जा माइनस सिक्स, ये माइनस सिक्स टू के डिवाइड में चला जाएगा क्योंकि माइनस से माइनस कैंसिल, टू के डिवाइड में चला गया, के इस तरफ आ जाएगा, टू सिक्स टू थ्री जा सिक्स, तो के की वैल्यू क्या आ गई, वन बाई थ्री। तो वन बाई थ्री हमारा क्या आ गया, आंसर आ चुका है। कोई भी डाउट है तो ज़रूर बताना कमेंट में। चलिए नेक्स्ट सम की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास कि if alpha beta are zeros of the polynomial 25p square minus 15p plus 2, find a quadratic polynomial whose zeros are 1 by 2 alpha and 1 by 2 beta. ये हमने फाइंड आउट करना था, ठीक है। तो इसके जीरोज हमें दे रखे हैं, एक और क्वाड्रेटिक Polynomial बनानी है जिसके जीरोज ये दे रखे हैं, इसका मतलब टू जीरोज है, सम इस इन दोनों का सम और इन दोनों के प्रोडक्ट आंसर आ जाएगा। तो पहले हमें टू अल्फा और टू बीटा की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, तब जाकर हमारे पास ये वैल्यू कंप्लीट हो गई। तो सबसे पहले हो सकता है हमें अल्फा प्लस बीटा की ज़रूरत पड़ जाए, इसलिए पहले निकाल लेते हैं alpha plus beta minus B by A fifteen by twenty five, ठीक है। कैंसिल आउट करेंगे तो ये वैल्यू आ जाएगी थ्री बाई फाइव। इसको थ्री दोनों को फाइव से डिवाइड कर दिया, इसको करेंगे तो थ्री, इसको करेंगे तो five, and alpha into beta भी निकाल लो, C by A two by twenty five. ये मैंने वैसे निकाल लिया, हो सकता है इनकी ज़रूरत पड़ जाए फिर बाद में फिर निकालना पड़ेगा, न-, ना ज़रूरत पड़े तो यहीं पड़े रहेंगे, ठीक है। तो अब हमें इनका सम करना है अभी, वन बाई टू अल्फा, क्योंकि sum of zero product of zero, one by two दोनों में कॉमन है, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी अल्फा प्लस बीटा, मतलब अल्फा को वन से की अल्फा, बीटा को वन से की बीटा, टू बाहर है, टू नीचे है, मतलब मैंने नीचे लगा दिया, और साथ में क्या है अल्फा इंटू बीटा। देखो भी जरूरत पड़ेगी, देखो ऊपर आ गया ना alpha plus beta, alpha plus beta कितना है थ्री बाई फाइव, ठीक है। और नीचे है इसके टू इंटू में अल्फ़ा इंटू बीटा है टू बाई फाइव, ठीक है, ट्वेंटी फाइव ऊपर चला जाएगा, फोर नीचे रह जाएगा, इसको कैंसिल कर दो फाइव पे, कितना आंसर आ गया फिफ्टीन बाई फोर, फिफ्टीन। अब हमारे पास पड़ा, सम आ चुका है अभी, one by two alpha plus one by two beta, इनका सम ये आ गया। अब इनकी करनी है product, one by two alpha ये बन जाएगा वन बाई फोर, टू की टू से की, और इन टू में बन जाएगा one by alpha beta, one by alpha beta है, alpha beta two by twenty five है तो ट्वेंटी फाइव बाई टू हो जाएगा, इसकी वैल्यू आ जाएगी ट्वेंटी फाइव बाई एट। बस कुछ नहीं, फॉर्मूले के अंदर वैल्यू पुट कर दो, फॉर्मूला आपको पता ही है, स्टार्टिंग में किया था, ठीक है। Hence the required polynomial is x square minus sum of zero, अब sum of zero one by two alpha plus beta वाला लेना है, ये रहा fifteen by four plus product of zero, ठीक है। एलसीएम ले लिया एट, एट को एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई की, एट एक्स स्क्वायर, एट को फोर से डिवाइड किया टू, टू को फिफ्टीन से मल्टीप्लाई की थर्टीन एक्स प्लस फिफ्टीन, और यही हमारी क्या है, क्वाड्रेटिक Polynomial है। मतलब इन दोनों का एलसीएम ले लिया एट, ठीक है, एट नीचे आ जाएगा इन दोनों के, एट को इससे मल्टीप्लाई करिए, जब इसके नीचे एट लगाएंगे लेकिन इसके नीचे तो फोर है, फोर को एट से डिवाइड करेंगे आंसर आ जाएगा टू, टू को फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे थर्टी, एट को एट से डिवाइड करेंगे वन, वन को ट्वेंटी फाइव से तो ट्वेंटी फाइव। क्लियर है सम। एक क्वेश्चन है कि सम और प्रोडक्ट है जीरो का वो इक्वल दे रखा है इस इक्वेशन का, के की वैल्यू फाइंड करो, अल्फा प्लस बीटा और अल्फा इंटू बीटा दोनों इक्वल दे रखे हैं, alpha into beta three k square by four आ जाएगा और alpha into alpha plus beta twenty seven by four आ जाएगा, क्योंकि माइनस क्या है तो प्लस में, फोर से फोर कैंसल, थ्री के डिवाइड में चला जाएगा ट्वेंटी सेवन, नाइन आ जाएगा, नाइन रूट होता है प्लस माइनस थ्री का, ठीक है। तो यही हमारा आंसर था। तो इसी के साथ आज हमने चैप्टर टू Polynomial के जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो हमने डन कर लिए है। स्टेटमेंट चेंज होकर आ सकती है लेकिन क्वेश्चन जो है वो सेम रहेंगे, पर्सनल गारंटी है मेरी। इससे बाहर क्वेश्चन आ गया तो आप मेरे को कह देना, आप कमेंट बॉक्स में भी बाहर आया क्वेश्चन।
ये सिक्सटीन क्वेश्चन है, पहले भी करवाए थे। ये क्वेश्चन ऐसे हैं जो हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ कह सकता हूँ एग्जाम में आने ही आने हैं, ठीक है। इसलिए साथ ही साथ कॉपी पेन लेकर बैठा करो ताकि आपकी रिवीजन जो है वो अच्छे से हो सके, ठीक है। तो मिलती है नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.